ट्रेंडिंग स्टार हिट मशीन के साथ काम करती हैं और काफी प्यार स्नेह दुलार मिलता है गाने पे, कैसा लगता है?
हर ऐसा में कटी जिंदगी राजा Zupee प गेम खेली पैसा कमाल।
आप Zupee पे गेम खेली है कि नहीं और कितना पैसा कमाई है?
स्टार का गाना हो रहा है, वहाँ पे पैसा की कमी है, हैं? और ये बता देते हैं हम आपको कि आप ऐसे कैसे बोल सकते हैं कि खेसारी जी अच्छा गाना नहीं गाते हैं।
अच्छा, आपको khesari Lal Yadav कैसे लगते हैं दिल से? खेसारी भैया के साथ गाना करती हैं तो एक गाने का चार्ज कितना ले? ग-, गंदा काम भी कीजिएगा तो वो भी ट्रेंड में रहेगा, तो क्या आप ट्रेंडिंग में रखने के लिए गंदा करिएगा? सुपर स्टारों में khesari Lal Yadav और पवन सिंह में सबसे बड़े सुपरस्टार किसको मानती हैं? अभी हमारे साथ khesari Lal Yadav के साथ काम करने वाली हिरोइन priti raj है, जिनका एक गाना आया था आओ जान बैगन ले लो, और इनका एक गाना है Zupee पे गेम खेलो। तो इनसे हम दोनों गाने के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले ट्रू बिहार में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जितने लोग आपके चैनल के माध्यम से हमें देख रहे हैं सबको नमस्कार प्रणाम।
अच्छा, आपका एक गाना Zupee पर गेम खेलो आदि शक्ति पर रिलीज हुआ है, उस गाने को सुनाइए।
जाग जाई तहरो सुतल तकदीर हो, बढ़ी बावे रुपिया हो जईब अमीर हो, कायदा बताव तनी फायदा उठा ल, फायदा उठा ल, तहर ऐसा में कटी जिंदगी राजा Zupee प गेम खेली पैसा कमाल।
वाह वाह, क्या बात है, वाह, बहुत अच्छा गाना है। सुपरस्टार khesari Lal Yadav सिंगल गाए हैं, इसमें कोई फीमेल सिंगर नहीं है। अच्छा, आप Zupee पे गेम खेली है कि नहीं और कितना पैसा कमाई है?
देखिए, हमको गेम खेलने आता नहीं है, उसी दिन हम खेलें जिस दिन गाना शूट हो रहा था।
हाँ हाँ हाँ, आप पैसा खूब उड़ा रही हैं आप, हैं?
जी जी।
उतना पैसा आपके पास कहाँ से आया? आखिर नकली पैसा है?
नकली पैसा नहीं था, कुछ असली भी था, कुछ नकली भी था। अब स्टार का गाना हो रहा है, वहाँ पे पैसा की कमी है, हैं?
नहीं नहीं। अच्छा, आपको कैसा लगता है कि superstar trending star hit machine के साथ काम करती हैं और काफी प्यार स्नेह दुलार मिलता है गाने पे, कैसा लगता है?
मुझे बहुत अच्छा लगता है और मैं अपने दर्शकों से, दर्शकों से, आपके दर्शकों से, जितने लोग हैं मेरे जनता, मेरे पब्लिक, मैं सबसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ इस गाने को इतना प्यार दीजिए, इतना प्यार दीजिए कि मेरा बैगन दब जाए और Zupee उठ जाए।
हाँ, एक महीने में 100 मिलियन क्रॉस।
जी जी, सौ मिलियन।
अच्छा, एक बात और है कि भोजपुरी इंडस्ट्री में जो कलकत्ता अवार्ड हुआ था उसमें पवन सिंह को नहीं बुलाया गया, और जो दुबई हुआ था आई बी एफ है उसमें khesari Lal Yadav को नहीं बुलाया गया। तो आपको नहीं लग रहा है कि भोजपुरी में कहीं ना कहीं विवाद का जड़ है कि एक अवार्ड शो में khesari Lal Yadav को नहीं बुलाया जाता, दूसरे अवार्ड शो में पवन सिंह को नहीं बुलाया जाता है?
देखिए, अब इसके बारे में मैं नहीं जानती हूँ तो मैं नहीं बोल सकती।
हम्म।
अब क्यों खेसारी जी को दुबई में नहीं बुलाया गया, क्यों पवन सर को कोलकाता में नहीं बुलाया गया, ये मैं नहीं जानती हूँ।
अच्छा, कुछ लोग विरोधियों का कहना है, जो सुपरस्टार khesari Lal Yadav के विरोधी हैं, आप लोगों को बता दें कि khesari Lal Yadav उस लायक नहीं थे, बेस्ट सिंगर के लायक नहीं थे, इसलिए उनको आई बी एफ है अवार्ड शो में दुबई नहीं बुलाया गया, इस पे आपका क्या कहना है?
अच्छा ये बताइए, khesari Lal से अच्छा गाता कौन है?
हैं?
गाता कौन है?
अरे तो विरोधी ना बोल रहे हैं, हम थोड़ी बोल रहे हैं महाराज।
तो आप लोगों को खेसारी सर का आवाज़ अच्छा नहीं लगता है तो उनका गाना मत सुनिए, क्योंकि खेसारी जी आपको बोलने नहीं जाते हैं कि आप मेरा गाना सुनिए। और ये बता देते हैं हम आपको कि आप ऐसे कैसे बोल सकते हैं कि खेसारी जी अच्छा गाना नहीं गाते हैं। अगर अच्छा नहीं गाते हैं तो आप सुनिएगा मत और गलत गलत कमेंट कीजिएगा मत।
अच्छा, आपको khesari Lal Yadav कैसे लगते हैं, दिल से बताइएगा।
दिल से, कसम से, माँ कसम, पापा कसम, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, मुझे मुझे बहुत अच्छे लगते हैं।
<laughs> माँ कसम बहुत अच्छा लगता है। अच्छा, आप खेसारी भैया के साथ गाना करती हैं तो एक गाने का चार्ज कितना लेती हैं?
देखिए, हम वहाँ पे चार्ज फिक्स करके नहीं जाते हैं, क्योंकि हम गाना करने जाते हैं, दिल से करने जाते हैं, और हम सोचते हैं कि नहीं मुझे करना है और दिल से काम करना है, मुझे पैसा की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पैसा तो हम अपने चैनल से भी कमा लेते हैं और हर जगह पैसा ही नहीं कमाया जाता है, हर जगह नाम भी रुतबा भी कमाया जाता है, ठीक ना।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो हम ये सोच के नहीं जाते हैं कि मुझे पैसा मिलेगा, मुझे पैसे के लिए काम करना है।
अच्छा, अब भोजपुरी में अश्लीलता का जो है प्रशासनिक कार्रवाई किया जा रहा है, तो क्या आपको लग, लग रहा है कि भोजपुरी अब अश्लीलता मुक्त हो जाएगा?
<clears throat> देखिए, कोई गाना आज तक अश्लील आया नहीं है, सबका सुनने का और देखने का नज़रिया अलग-अलग है।
हाँ।
हाँ, कुछ बीच में गाना आ रहा था अश्लील अश्लील, लेकिन अब हमें नहीं लगता है कि आएगा, क्योंकि
अच्छा, आपका जो बैगन गाना था वो अश्लील था कि नहीं, ये बताइए।
आप बताइए, मेरा बैगन अश्लील था कहाँ से?
नहीं था, आप बोल रही हैं नहीं था, लेकिन जो दर्शक, काफी दर्शक ऐसे थे कि कमेंट आ रहा था, चाहे हम उस गाने को देखे हैं जिस बैगन में आप लेके जिस मोमेंट को कर रही थी वो काफी अश्लील लग रहा था।
नहीं था। देखिए, आपके दर्शक और मेरे दर्शक बांटे हुए नहीं हैं।
हम्म।
आपके दर्शक भी मेरे दर्शक हैं और हमारे दर्शक भी आपके दर्शक हैं। जो जो दर्शक आपका इंटरव्यू देखते हैं वो भी हमारा गाना देखते हैं, देखते हैं कि नहीं?
हाँ, देखते हैं, लेकिन दोनों का तो वो कमेंट करते हैं ना, कैसा जज करते हैं।
कमेंट देखिए, कमेंट करने के लिए सब कोई करते हैं। जब मेरा गाना रिलीज हुआ था बैगन, तो सब कोई सुना। मेरा गाना तीन महीने तक ट्रेंडिंग में भी रहा, रहा कि नहीं?
हाँ, हाँ, हाँ।
लेकिन अब
आप प्रीति जी एक बात बोलेंगे कि अगर आप ग-, गंदा काम भी कीजिएगा तो वो भी ट्रेंड में रहेगा, तो क्या आप ट्रेंडिंग में रखने के लिए गंदा करिएगा?
सुनिए, पहले मेरा मेरा बात सुनिए।
हाँ।
तो कोई दर्शक अगर देखिए, दर्शक को खराब लगेगा ना, तो आजकल आजकल के जनरेशन में सबके पास फोन है, है कि नहीं?
हाँ, हाँ, है, है।
तो सब कोई लाइव आके मुझे गाली देते, सब कोई आ, ऐसे लाइव आके गाली देते, वीडियो बना के पोस्ट करते कि हाँ गंदा गाना है, ये है वो है।
हाँ।
लेकिन ये गाना को खराब करने के लिए, मतलब उसको गलत ठहराने के लिए कुछ चंद मीडिया वालों ने किए, उसको करीबी से दिखा दिखा के।
हम्म। अच्छा, करीबी से दिखा दिखा के, लेकिन वो गाना आपकी है तो वो अश्लील नहीं की है।
जी देखिए, गाना आज भी हम बोलेंगे, उस गाने के लिए आज भी लड़ेंगे कि गाना अश्लील है नहीं, नहीं है, नहीं है।
हाँ। हाँ, नहीं है, नहीं है।
लेकिन उसको उस गाने को गलत कर ठहराने का जरिया मीडिया वालों का था।
चलिए, हालांकि वो गाना पुराना हो गया अब।
लेकिन सुनिए सुनिए सुनिए, सारे मीडिया को मैं नहीं बोल रही हूँ, दो चार मीडिया वाले जो थे मुझे बहुत ट्रोल किए, बहुत ट्रोल किए।
हम्म,
लेकिन मैं बोल रही हूँ आपके, आपके इंटरव्यू में मैं बोल रही हूँ कि जिसने जिसने मुझे ट्रोल किया है उस गाने को गाने को लेकर, उस आज के बाद मतलब अभी हम इंटरव्यू दिए भी नहीं है, आगे भी नहीं देंगे, क्योंकि ट्रोल करने वालों को मुझे इंटरव्यू नहीं देना।
आ, माने हम लोग सवाल पूछ रहे हैं तो क्या आपको ट्रोल कर रहे हैं?
देखिए हम
यानी कि आप, आप हमको भी इंटरव्यू नहीं देंगी, हम सवाल पूछ रहे हैं तो?
आ, अपने पे काहे ले लेते हैं?
हाँ,
आज से छः महीना पहले आप मुझे ट्रोल करने आए थे, तो फिर कैसे अपने पे आप ले?
नहीं किए थे। हाँ, आ, आपसे कभी मुलाकात ही नहीं हुआ था इसलिए नहीं किए थे।
फर्स्ट टाइम आज आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं तो आप अपने पे कैसे ले सकते हैं?
हाँ, हाँ,
क्योंकि छः महीना पहले आप किसी से भी पूछ लीजिएगा, तीन चार मीडिया वालों ने मिल के मुझे बहुत ज़्यादा ट्रोल किया था, बहुत ज़्यादा।
हाँ, क्यों किया? क्योंकि आप अच्छा काम की थी इसलिए ट्रोल किया।
का है गा?
हाँ, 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 हाँ,
अच्छा ये बताइए, आप आप भी बोल रहे हैं अगर बैगन अश्लील है, अश्लील है तो फिर आप अपने माँ बहन को खरीद के लाके क्यों देते हैं कि माँ सब्जी बना देना, माँ चटनी बना देना, माँ चोखा बना देना, क्यों देते हैं?
हम्म, हम्म, अच्छा। अरे भाई, ये पवन पांडे से भी हम बात किए थे, लेकिन पवन पांडे बोले कि हाँ गाना थोड़ा सा अश्लील था, लेकिन जो कोरियोग्राफर थे उनका ये गलती था, जो डायरेक्टर थे उनका गलती था। पवन पांडे भी एक्सेप्ट किए। Priti Raj जी, आप मानिए।
देखिए, लेकिन पवन पांडे जी लिखे हैं, वो किस नज़र से लिखे हैं, किस तरीके से लिखे हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं जब काम की हूँ, मुझे अच्छे, मैं अच्छे तरीके से काम की हूँ और मुझे वो गाना गलत नहीं लगता। तो पवन पांडे एक्सेप्ट कर लिए हैं कि गलत है तो है, लेकिन मेरे नज़र में नहीं है, कोई और कुछ बोल सकता है तो आके बोले।
हाँ, चलिए इस मुद्दे को अभी नहीं उभारा जाएगा क्योंकि Priti Raj के देखने से बैगन गाना अश्लील नहीं है, लेकिन फिर सवाल और विवाद क्यों होता था, अब जनता है इसका आ, जो कि कमेंट करके बताएगी क्या वो गाना गलत था या कि सही था। आ, दो सुपरस्टारों में khesari Lal Yadav और पवन सिंह में सबसे बड़े सुपरस्टार किसको मानती हैं?
देखिए, हम दोनों को स्टार मानते हैं और दोनों को भगवान मानते हैं, और हम सब इंटरव्यू में ये बताए हैं कि हम खेसारी सर से अभी मिले हैं, दो बार मिले हैं, माँ कसम बोल रहे हैं, मुझे खेसारी सर बहुत अच्छे लगे हैं। अब भगवान जाने कि हम पवन सर से कब मिलेंगे और कब उनके व्यवहार के बारे में जानेंगे, तभी उनके बारे में हम कुछ बोलेंगे।
अच्छा, लगातार khesari Lal Yadav नए नए हीरोइनों को फिल्म में काम दे रहे हैं। अच्छा, आपको फिल्म में काम देने के लिए कभी बात किए हैं कि नहीं?
देखिए, मुझे बहुत जल्दी खेसारी सर के साथ फिल्म में काम करना है, मुझे पता है,
अच्छा, कैसा लगेगा कि सुपरस्टार khesari Lal Yadav के साथ में आपका फिल्म आएगा?
मुझे बहुत अच्छा लगेगा।
हैं? बहुत अच्छा लगेगा। आ, आपका घर कहाँ हुआ?
छपरा।
आ, ऐसा तो नहीं कि आपका अभी छपरा घर और khesari Lal Yadav का छपरा घर, इसलिए उनको अभी अच्छा बोल रहे हैं कि हमारे सुपरस्टार काफ़ी अच्छे हैं।
हम अगर आरा से भी रहते ना, जैसे कि आपको कहना कहने का मतलब ये है कि पवन सिंह जी आरा के हैं और खेसारी जी छपरा के हैं, तो आप छपरा का पक्ष ले रही हैं।
हाँ।
अगर हम आरा से भी रहते ना और खेसारी सर का व्यवहार मुझे अच्छा लगता तो मेरे नज़र में वही अच्छे रहते।
अच्छा, khesari Lal Yadav का दो फिल्म आ रहा है, एक एक आ गया है जो कि अभी सिनेमा घर में चल रहा है फरिश्ता, वो काफी बॉक्स ऑफिस पे धमाल मचा रहा है और दर्शक काफी प्यार दे रहे हैं। और khesari Lal Yadav आप लोगों को बता दें कि जो पागल का रोल की है उस रोल को काफी दर्शक प्यार दे रहे हैं। इस फिल्म के बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए अभी मैं वो फिल्म देखी नहीं हूँ।
अच्छा, नहीं देखी है आप? khesari Lal Yadav की हीरोइन रह चुकी है, नहीं देखी है?
देखिए अभी टाइम नहीं है, हम एल्बम रो, रोज़ हम काम करते हैं, आपसे क्या बताएं, रोज़ काम करते हैं, लेकिन उसका छोटा छोटा क्लिप 10 मिनट 20 मिनट का क्लिप यूट्यूब पे आ रहा है, वो हम देखे हैं।
अच्छा,
खेसारी सर क्या पागलपन का एक्टिंग किए हैं, वाह, सैल्यूट सैल्यूट है आपको खेसारी सर।
बहुत अच्छा लग रहा है, सैल्यूट कर रही हैं ना?
जी।
हाँ, काफी दर्शक आप लोगों को बता दें काफी दर्शक उस फिल्म को प्यार दे रहे हैं। और एक फिल्म आ रहा है khesari Lal Yadav का संघर्ष टू, और उसमें जो रोल निभाए है ना बॉलीवुड जैसा निभाए है, कैसा वो फिल्म के बारे में क्या कहेंगे?
हम्म वो भी टेलर आ गया है, मुझे बहुत अच्छा लगा।
हाँ
और संघर्ष वन भी था ना, जो संघर्ष, वो मैं फिल्म हमें लगता है कि दस बार से ज़्यादा हम देखे होंगे, क्योंकि हम्म क्योंकि वो फिल्म वो फिल्म मुझे बहुत अच्छा लगता है।
हाँ, दस बार से ज्यादा, वाह वाह क्या बात है। हम्म
और कब उसमें का जो मेन डायलॉग है कौन, जो वो नहीं होती है उनकी बेटी और किसी लड़के के चक्कर में फंस के अपनी मम्मी पापा को धोखा देती हैं।
हाँ हाँ आ, क्या कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, पिक्चर अभी बाकी है।
हाँ तो धोखा देती हैं वही ना, तो फिर जब लड़का को छोड़ के वो जाती हैं अपने मम्मी पापा के लिए, तो लड़का फिर उनका मतलब छेड़खानी करता है, तो वहीं पे चिल्लाती हैं पापा, तो खेसारी सर बचाते हैं, क्या एक्शन मारते हैं।
हाँ। वाह वाह, देखिए ये भी एक्शन कर रही है।
<laughs> मुझे बहुत अच्छा लगा वहाँ का।
आ, एक्शन करने में बहुत अच्छा लगता है।
जी।
अच्छा लगता है कि ये दोनों फिल्म अगर भोजपुरी इंडस्ट्री में आ जाए तो भोजपुरी में जो अश्लीलता का दाग लगा है वो दूर हो जाएगा।
देखिए अभी मुझे ना अभी के टाइम में खेसारी सर का भी बहुत सारा फिल्में हैं, लेकिन मुझे संघर्ष और मेहंदी लगा के रखना, ये दोनों फिल्म मुझे बहुत अच्छा लगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
बाकी सब तो सब में कॉमेडी रहता है।
आ, सब में कॉमेडी रहता है। सुपरस्टार khesari Lal Yadav का आप लोगों को बता दें कि हमको भी काफ़ी अच्छा लगता है। हम कोई जातिवाद नहीं कर रहे हैं और विशेष रूप से किसी का पक्ष नहीं ले रहे हैं। आ, फिल्म अच्छा है तो अच्छा है, बाकी जाते जाते चैनल के बारे में आप क्या, आपका क्या कहना है?
जी। देखिए आप लोग ट्रू बिहार को सब्सक्राइब कीजिए और पेज पे देख रहे हैं तो फॉलो कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि खेसारी सर के पास पहुंचे और मुझे फिल्म में काम मिले। <laughs>
इनको फिल्म में काम मिले और मिलना चाहिए क्योंकि काफी खूबसूरत है। देखिए हंस रही है।
खूबसूरत की बात अलग है क्योंकि हम भी है कॉमेडियन, तो
हम भी छपरा वाले हैं भाई, किसी से दबने वाले हैं। हाँ चलिए बाकी Priti Raj के बारे में क्या कहना है और Zupee pa game khela इस गाने के बारे में आपका क्या कहना है और फरिश्ता फिल्म के बारे में और संघर्ष टू के बारे में आप लोगों का क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा।
है कि नहीं?
इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी तमाम दर्शकों को दिल से धन्यवाद।
जरूर बताइएगा।
जय हिंद, जय भोजपुरी।
Thank you so much.